Hello everyone, I am Rajesh Prasad और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से और जो shaky footage होते हैं उसको स्टेबलाइज कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको काफ़ी इजी तरीके से बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से एक स्टेबलाइज लुक पा सकते हैं। क्या होता है कि जब भी आप मोबाइल से या फिर कैमरे से वीडियो रिकॉर्ड करते हैं विदाउट यूजिंग ऑफ गिम्बल, तो वीडियो फुटेज जो होती है क्या हो जाता है, शेकीनेस आ जाती है, हिलने डुलने लगती है। तो उस चीज़ को हम उस बग को फिक्स करने वाले हैं। तो इस वीडियो के या फिर इस ट्यूटोरियल के अंदर मैं आपको काफ़ी आसानी तरीके से बताऊंगा कि किस तरीके से आप उसको एक अनस्टेबलाइज फोटो पिक्चर को या फिर वीडियो को आप स्टेबलाइज कर सकते हैं। तो फिलहाल इस चीज़ के लिए मैं जो सॉफ्टवेयर यूज़ करने वाला हूँ वो करने वाला हूँ premiere pro. Premiere pro और आफ्टर इफेक्ट दोनों एक काफ़ी बेहतरीन सॉफ्टवेयर हैं इस तरीके के काम के लिए, और इसमें एक तो काफ़ी इजी हो जाता है और काफ़ी ज़्यादा फास्ट ये प्रोसेस है। तो चलिए मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ कैसी है, उसको हम स्टेबलाइज करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ वीडियो। तो इसको हम क्या करने वाले हैं, स्टेबलाइज करने वाले हैं। तो उसके लिए हम आप जाते हैं अपने premiere pro में और न्यू प्रोजेक्ट बनाते हैं, अनटाइटल, इसको लिख देते हैं स्मूथ वीडियो। ओके, सो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपनी वीडियो को इंपोर्ट करेंगे जिसे हमें स्मूथ बनाना है। तो इंपोर्ट वाले सेक्शन में जाएंगे, यहाँ पे डबल क्लिक किया और डेस्कटॉप से हमने वीडियो उठाई ये वाली, और इसको हम लेके आएंगे टाइमलाइन पे। थोड़ा लुमेट्रिक कलर को क्लोज कर देते हैं। एक बार मैं यहाँ पे आपको वीडियो को प्ले करके दिखाता हूँ। देखिए काफ़ी ज़्यादा शेकीनेस है इस वीडियो के अंदर, क्योंकि ये जो वीडियो रिकॉर्ड की गई वो हैंड हाथ से की गई है विदाउट यूजिंग एनी गिम्बल। तो सबसे काफ़ी इजी है, आ, इतने काफ़ी टफ कोई प्रोसेस नहीं है। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको इफेक्ट में जाना है और सर्च करना है warp stabilizer, warp stable warp stable वार्प वार्प भी सर्च करेंगे तो आपको ये आ जाएगा warp stabilizer. इसको क्या करना है, ड्रैग करना है और इस वीडियो पे ले जाके छोड़ देना है। अब देखिए यहाँ पे लिख रहा है एनालाइजिंग इन बैकग्राउंड, तो हम इसके बैकग्राउंड में जाते हैं और इसकी कुछ सेटिंग के बारे में बता दूँ। ये छियासी ये फ्रेम जितने परसेंट हो रहा है स्टेबलाइज, अब हमारी वीडियो यहाँ पे हो चुकी है। और कुछ सेटिंग है ये बता दूँ, यहाँ पे स्मूथ मोशन नो मोशन, तो यहाँ पे आपको हमेशा स्मूथ मोशन रखना है। ये स्मूथनेस है फिफ्टी परसेंट है यहाँ पे, तो आप अगर आपकी फुटेज ज़्यादा shaky नहीं हो रही तो आप इसको क्या कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। अगर आपकी फुटेज ज़्यादा शेक हो रही है तो इसको परसेंटेज को आप बढ़ा सकते हैं। मेथड है सब स्पेस वार्प, ठीक है। प्रिजर्व, इसको टिक करने की जरूरत नहीं। Border stabilize and crop auto scale, stabilize हो जाती है, क्रॉप ऑटो स्केल हो जाता है, इसको भी वैसे छोड़ देना है और सारी की सारी सेटिंग वैसे छोड़ देना। अब हम इस वीडियो को मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ कि कैसा है। काफ़ी ज़्यादा स्टेबलाइज हो चुकी है वीडियो। आप प्ले देखिए, देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा स्टेबलाइज हो चुकी है वीडियो। सो, काफ़ी ज़्यादा इजी है आ, किसी भी आ, shaky footage को या फिर shaky video को स्टेबलाइज करना बाय अप्लाइंग warp stabilizer. अगर आप premiere pro use करते हैं तो काफ़ी इजीली इस चीज़ को आप अचीव कर सकते हैं। सो I hope कि जो वीडियो थी आप सभी लोगों को अच्छी लगी होगी। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.